क्या अनुपमा के लिए आध्या की आजादी को कुर्बान करेगा अनुच? अनुच के मजबूरी का फाइदा कैसे उठाएगी मेगा? क्या होगा शो के महा एपिसोड में? होगा मिलन या हिस्से आएगी बिछड़न? आईए जानते हैं! नमस्कार मैं हूँ हमानी और आप देख रहे हैं इन्स्ट्रफियर पूरी वीडियो देखने से पहले जल्दी से हमें फॉलो करें, सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करना न भूरें शो की रीटिस्ट एपिसोड में सांगवीज के घर से निकलते हुए अनुपमा ने सुनी मेगा की तक्रीफ और अपनी बेबली को बचाने का किया फैसला मा बेटी हुए महा मिलन के लिए तैयार और अनुच के साथ अनुपमा पहुंची मंदिर जहां शहाँ फैमिली भी है मौजूद आद्या के excitement पर हुआ मेगा को शक और उसके गैर मौजूदकी में डाइरी और फोटो से खुल गया छोटी और बड़ी अनुपमा पहुंची से अपनी बेटी का इंतिजार कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ छोटी अनुपमा राज खुल चुका है ऐसे में क्या मेगा आद्या को काना जी के मंदिर लेकर आएगी शो लेने वाला है एक दिलचस्प मोड जिससे सुनकर आपका दिमाग चक्राना तो तैह कयास नगाए जा रहे हैं कि अनुच और आद्या को मिलाने के बाद अनु के बेहोश होने पर सब चलतबाजी में उसे हॉस्पिटर लेकर जाएगे ऐसे में डॉक्टर उसकी हालत क्रिटिकल बताएगा और इलाज के लिए मागेगा अच्छी खासी फीस ऐसे में तब तब मेगा को भी सारा माच्रा पता चल जाएगा और वो अनुच को देगी एक ऐसा ओफर जो उसकी जिन्दगी का रुख मोड़तेगा दरसल वो अनुच को अनु के इलाज के लिए पैसे देने के बदले आद्या की लीगल कस्टडी मागेगी ऐसे में प्यार या उलाद किसे चुनेगा अनुच उसका एक फैसला तीन जिन्दगियां बदलतेगा कई मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अनुपमा की जिन्दगी बचाने के लिए अनुच मेगा के साथ एक सौधा करेगा इसके मताबिक वो अनुच की इलाज का खर्चा उठाएगी और बदले में वो छोटी अनुच को उसके पास रहने देगा पर यहाँ एक ट्विस्ट है दरसल वो भी मेगा के साथ उसी के घर में रहकर आद्या का खयाल भी रखेगा ऐसे में कहा तो ये भी जा रहा है कि एक बार फिर छोटी अनुच को ये एहसास होगा कि उसके बॉप्स ने अनुपमा के लिए उसे कुर्बान कर दिया हारांकि ये बात कितनी सच है और कितनी जूट ये तो आने वाले एपिसोट्स की बता पाएंगे शो में मीनू और सागर की लव स्टोरी भी इस समय काफे पसंद की जा रही है जहाए एक बार फिर वनराज में ली है विलन की सीट लेकिन दोनों का इश्क जल्द चड़ेगा परवान और दोनों भाग कर शादी कर लेंगे ऐसे में वनराज क्या करता है और सागर को अपनाता है या नहीं ये देखना बेहत मज़दार होगा साथ ही आशभवन में इंद्रा और बाला भी एक दूसरे के करीब आते दिखे तो मान ना सही लेकिन रोमांस का दढ़का कई दूसरे कपल सरूर लगाएंगे कैसा लगा आपको हमारे एक करेंट प्लॉट कॉमेंन सेक्षिन में जाकर फटा फट टाइप करें और हमें अपना ओपीनियन जरूर बताएं बहराल हम देते रहेंगे ऐसे ही और भी मज़दार खबरे ताकि आपकी एंटर्टेन्मेंट डोस मिसना हो तो इस तरह के और भी जूसी खबरों के लिए चले आईए हमारे चैनल पर और इंस्टाफिट का बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें